Maharaja Hindi movie review. Maharaja Nithilan Swaminathan द्वारा निर्देशित 2024 की भारतीय तमिल भाषा की action THRILLER film है, जिन्होंने राम मुरली के साथ मिलकर इसकी पटकथा लिखी है। इसे The Route, Think Studio और Passion Studios द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित किया गया है। film में Vijay Sethupathi मुख्य भूमिका में हैं, साथ ही Anurag Kashyap, Mamta Mohandas, Natarajan Subramaniam, Abhirami Gopikumar, Singampuli, Aruldoss, Munishkanth, Sachana Namidass, Manikandan और भारती राजा भी हैं। film की आधिकारिक घोषणा फरवरी 2023 में संभावित शीर्षक वीजेएस 50 के तहत की गई थी, क्योंकि यह मुख्य अभिनेता के रूप में सेतुपति की पचासवीं film है। film की शुरुआत उसी महीने हुई, मुख्य रूप से एक ही शेड्यूल में चेन्नई में फिल्माई गई। आधिकारिक शीर्षक की घोषणा जुलाई में की गई थी, जो फिल्मांकन के खत्म होने और Think Studio के सहनिर्माता के रूप में शामिल होने के साथ मेल खाता था। film का संगीत भी अजनीश लोकनाथ ने तैयार किया है, छायांकन दिनेश पुरुषोत्तमन ने किया है और संपादन फिलोमिन राज ने किया है। MAHARAJA को 14 जून 2024 को दुनिया भर के सिनेमाघरों में समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षा के साथ रिलीज किया गया, जिन्होंने सेतुपति के अभिनय, फिलोमिन के संपादन और स्वामीनाथन के लेखन और निर्देशन की प्रशंसा की और बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी सफलता बन गई। इसने 2024 में तमिल सिनेमा का सबसे अधिक ओपनिंग वीकेंड बनाया और 2024 की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली तमिल film बन गई। MAHARAJA एक शांत व्यक्ति हैं जो चेन्नई के राम की सैलून में नाई का काम करते हैं। एक दिन एक ट्रक उनके घर में घुस जाता है, जिससे उनकी पत्नी की मौत हो जाती है। उनकी बेटी ज्योति बच जाती है जब एक कूड़ेदान गलती से गिर जाता है और उसे ढक देता है। MAHARAJA और ज्योति प्यार से कूड़ेदान का नाम लक्ष्मी रखते हैं। एक दिन MAHARAJA डकैती की रिपोर्ट करने के लिए स्थानीय पुलिस स्टेशन जाते हैं, जिसमें लक्ष्मी को लूटा गया है, जिससे पुलिस वाले बहुत खुश होते हैं। वह घटना को याद करता है, एक हथियारबंद गिरोह ने उसके घर पर छापा मारा, उस पर हमला किया और लक्ष्मी को ले गया। पुलिस खाली कूड़ेदान खोजने में मेहनत नहीं करना चाहती, लेकिन जब वह अपराधियों के लिए पांच लाख रुपए की रिश्वत देने का वादा करता है तो वह मान जाती है। वे एक अनौपचारिक पुलिस मुखबिर नल्लासिवम को अपने साथ जोड़ते हैं। भूतकाल 2009 उदास स्माइली सेल्वम और सबरी एक जोड़ी हैं जो घरों पर छापा मारते हैं, महिलाओं का बलात्कार करते हैं और पीड़ितों को मार देते हैं।
एक दिन सबरी सेल्वम को बताती है कि उनके अपराध अखबार में छपे हैं। सेल्वम फोन पर बातचीत के दौरान दाढ़ी कटवाने के लिए राम की सैलून में होता है और उसे शक होता है कि MAHARAJA ने उसकी बात सुन ली है। वह चला जाता है, लेकिन सैलून में एक सोने की चेन भूल जाता है, जिसे वह अपनी बेटी अम्मू को उपहार में देना चाहता है। MAHARAJA उसे लौटाने के लिए सेल्वम के घर जाता है, लेकिन उसी समय पुलिस आ जाती है। वे सबरी को गोली मार देते हैं और सेल्वम को गिरफ्तार कर लेते हैं, जो मानता है कि MAHARAJA ने उसे धोखा दिया है। वर्तमान 2024 उदास स्माइली वर्तमान में धना नाम का एक अपराधी एक कार गैरेज में काम करता है। MAHARAJA उसे एक बार में लड़ते हुए देखता है। इस बीच नल्लासिवम डस्टबिन मामले को सुलझाने के लिए अपराधी की भूमिका निभाने के लिए सहमत हो जाता है। पुलिस MAHARAJA से फोन पर घटना को फिर से बताने के लिए कहती है ताकि नल्लासिवम उसके अनुसार काम कर सके। MAHARAJA घटना को फिर से बताता है, लेकिन फ्लैशबैक में वास्तविक घटना को दर्शाया गया है, जिससे पता चलता है कि यह घटना उसके साथ नहीं बल्कि ज्योति के साथ हुई थी। ज्योति अपने शारीरिक प्रशिक्षण शिक्षक आसिफा द्वारा आयोजित खेल शिविर से घर लौटी थी, जबकि MAHARAJA अभी भी काम पर था। तीन आदमी सेल्वम, धना और नल्लासिवम के रूप में सामने आए, जो उसे मारने के लिए घर में हैं। सेल्वम को अभी भी लगता है कि उसने चौदह साल पहले उसे धोखा दिया था और बदला लेने की कसम खाई थी, लेकिन MAHARAJA घर पर नहीं थे। इसके बजाय वे ज्योति पर शारीरिक हमला करते हैं और नल्लासिवम कई बार उसका बलात्कार करता है। ज्योति को अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। घर वापस आकर धना की एक गिरी हुई रसीद MAHARAJA को धना की पूर्वोक्त बार लड़ाई की ओर ले जाती है। धना बताता है कि MAHARAJA द्वारा उसका सिर कलम करने से पहले उसका एक साथी पुलिस स्टेशन के अंदर ही है। यह तब होता है जब वह पुलिस स्टेशन जाता है, जैसा कि शुरुआत में दिखाया गया है, और एक कहानी गढ़ता है कि कैसे उसका डस्टबिन चोरी हो गया। वर्तमान में इंस्पेक्टर वरदराजन और उनकी टीम नल्लासिवम को, जो अब काफी परेशान है, डस्टबिन वापस करने के लिए MAHARAJA के घर ले जाती है।
वरदराजन तब खुलासा करता है कि उसकी टीम ने धना की मौत की जांच करते समय ज्योति के बलात्कार में नल्लासिवम की संलिप्तता का पता लगाया था। इस प्रकार उन्होंने उसे सतर्कता न्याय के लिए MAHARAJA के पास लाने की चाल चली, जिससे MAHARAJA को उसे दंडित करने की स्वतंत्रता मिल गई। MAHARAJA उसे मार देते हैं, लेकिन तीसरे साथी का पता लगाने से पहले नहीं। वह उस निर्माण स्थल पर पहुंचता है जहां सेल्वम काम करता है, उसे अक्षम कर देता है और ज्योति को उसकी इच्छा के अनुसार अपने पास ले आता है। ज्योति ने उसके चेहरे पर आभूषणों से भरा एक थैला फेंका, यह मानते हुए कि वह इसके लिए उनके घर आया था। सेल्वम को आभूषणों में सोने की चेन मिली जो उसने अम्मू के जन्मदिन पर उसके लिए खरीदी थी, वही चेन जिसे MAHARAJA इतने सालों पहले लौटाने आए थे। शुरुआत में जब MAHARAJA की पत्नी की मृत्यु हुई थी, तब का पूरा दृश्य अधिक संदर्भ के साथ सामने आया है। सेल्वम की गिरफ्तारी के बाद MAHARAJA, उनकी पत्नी और बच्चा चेन लौटाने के लिए सेल्वम की पत्नी कोकिला के नए घर आए थे। जब MAHARAJA सड़क के उस पार की दुकान से अम्मू के लिए उपहार खरीदने गए थे, तो एक ट्रक कोकिला के घर में जा घुसा, जिसमें अम्मू को छोड़कर सभी की मौत हो गई, जिसे कूड़ेदान की लक्ष्मी ने बचा लिया। MAHARAJA अम्मू को गोद लेते हैं, उसका नाम बदलते हैं और उसे अपनी बेटी की तरह पालते हैं। वर्तमान में सेल्वम ज्योति के कंधे पर एक निशान देखता है, वही निशान जो बच्ची अम्मू के कंधे पर था, और उसे पता चलता है कि वह अनजाने में अपनी बेटी के बलात्कार और हमले में शामिल था। ज्योति MAHARAJA और उसकी शिक्षिका आसिफा के साथ चली जाती है।